दिल्ली के CM Kejriwal ने जेल में रहते हुए कैसे आदेश किए जारी? बिना लैपटॉप, बिना पेपर, क्या जादू से आदेश का डॉक्यूमेंट आया बाहर? अब दिल्ली विधानसभा का एक दिन का विशेष सत्र क्यों जा रहा है बुलाया? दरअसल CM Kejriwal इस वक्त ईडी के रिमांड पर हैं। News18 हिंदी के मुताबिक इस बीच बुधवार को स्वास्थ्य सेवाओं के लिए दिल्ली विधानसभा का एक विशेष सत्र बुलाने का फैसला किया गया है। स्वास्थ्य मंत्री के मुख्य सचिव को ये आदेश दिए गए हैं कि राजधानी के सभी अस्पतालों, मोहल्ला क्लिनिकों में मुफ्त दवाइयों और मुफ्त टेस्ट की स्थिति को बताया जाए, साफ किया जाए। यदि मुफ्त दवा की कमी हो तो उसको ठीक करने का पूरा प्लान लेकर आए। यदि मुफ्त टेस्ट की कमी हो तो उसको ठीक करने का पूरा प्लान लेकर आए, नया प्लान बनाएं। ये जानकारी दी गई है। स्वयं स्वास्थ्य मंत्री विधानसभा की चर्चा का जवाब दें और सूचित करें। दरअसल ईडी की हिरासत से जारी किए गए पहले आदेश को लेकर चल रहे विवाद के बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने हिरासत से एक और आदेश जारी किया है। नया आदेश स्वास्थ्य विभाग को जारी किया गया है और पहला जो आदेश था वो आतिशी मरलेना ने जल बोर्ड को लेकर जारी किया था और निर्देश स्वास्थ्य विभाग से संबंधित दिए गए। इस नए आदेश में मुख्यमंत्री ने मंत्री सौरभ भारद्वाज को यह आदेश भेजा है और इस नए आदेश के बारे में अभी विस्तृत जानकारी नहीं मिल पाई है। अब यहीं से सवाल उठने लगे इस बात की सत्यता पर, क्योंकि ईडी की ओर से तो ये कहा गया कि हमने तो किसी तरह का कोई पेपर या कोई लैपटॉप Kejriwal को दिया ही नहीं। Kejriwal ने किस मीडियम से, किस माध्यम से आदेश जारी किया? सवाल यह भी उठता है कि क्या सीएम हाउस की सैंक्टिटी को आम आदमी पार्टी धूमिल कर रही है, स्पॉइल कर रही है, गलत तरीके से इस्तेमाल कर रही है, झूठ फैला रही है। CM Kejriwal को ईडी ने 21 मार्च को गिरफ्तार किया था। कोर्ट ने उन्हें 28 मार्च तक ईडी की हिरासत में भेजा है। उन पर शराब नीति से संबंधित साजिश में सीधे तौर पर शामिल होने का आरोप है। और इससे पहले रविवार को CM Kejriwal ने ईडी की हिरासत में पहला आदेश जारी किया था, जिसमें जल मंत्री आतिशी को राष्ट्रीय राजधानी में पानी और सीवेज की समस्याओं को हल करने के निर्देश दिए गए थे। उधर बीजेपी के राष्ट्रीय सचिव मनजिंदर सिंह सिरसा ने ईडी की हिरासत में दिल्ली CM Kejriwal द्वारा जारी किए गए आदेश को अवैध और असंवैधानिक बताते हुए जांच और कार्रवाई की मांग की है। मनजिंदर सिंह सिरसा ने मंगलवार को बताया कि उन्होंने दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना और ईडी से दिल्ली सरकार के मंत्री आतिशी और उनके साथियों के खिलाफ शिकायत दी है, जिन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री के नाम से एक अवैध ऑर्डर दिखाया और ये कहा कि मुख्यमंत्री ने ED custody में जेल में रहते हुए ये ऑर्डर पास किया है। उन्होंने इसे पूरी तरीके से अवैध, संवैधानिक और दिल्ली के सीएम के ऑफिस का दुरुपयोग बताते हुए ये कहा है कि ये एक आपराधिक साजिश है। ईडी की custody में रहते हुए Arvind Kejriwal ऐसा कोई ऑर्डर पास ही नहीं कर सकते हैं। तो फिर ये दो दो जो ऑर्डर आए हैं वो आए कहां से हैं, किस माध्यम से आए हैं, किसको दिए गए हैं, क्या ये सच है या फिर एक ब्लफ है?